स्वागत है आप सभी का। यूपी एएनएम बानवे बारह भर्ती में बात करेंगे। यहाँ पर EWS के मामले में लगातार सुनवाई हो रही है, लगातार डेट लग रही है। 21 को भी डेट लगी थी, कल भी डेट लगी थी और आज फिर से डेट लगी है। कल भी सुनवाई नहीं हो पाई थी, 21 तारीख को भी सुनवाई नहीं हो सकी थी और आज देखिए सुनवाई हो पाती है या नहीं। यहाँ पर आपको लाइव डिस्प्ले बोर्ड दिखाएंगे, साथ ही साथ केस स्टेटस। और यहीं पर बता दें आप सभी को, वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक कर दिया करें, शेयर भी आप सभी लोग कर दिया करें। सबसे पहले यहाँ पर बता दें आप सभी को कि दिसंबर में ज्वाइनिंग की पूरी उम्मीद है, लेकिन जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सरकारी कार्य है, अगर हम लोग प्रयास नहीं करते हैं, वो अपने हिसाब से करते हैं तो देरी लगना भी तय होता है। लेकिन जैसे ही जिला प्रेफरेंस वाला कार्य समाप्त हो जाता है 24 तारीख तक, उसके बाद लगातार कोशिश की जाएगी कि दिसंबर में जितनी जल्दी हो सके ज्वाइनिंग करा ली जाए। निकाय चुनाव के आचार संहिता का आपके ज्वाइनिंग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ना है और ना ही किसी भी तरह के या EWS मैटर का कोई भी प्रभाव पड़ना है। अगर नियुक्ति पत्र वितरण समारोह करना होगा माननीय मुख्यमंत्री जी को, या तो बाद में कर लेंगे चुनाव के बाद, या तो फिर चुनाव आचार संहिता लगने से पहले पहले दिसंबर के फर्स्ट वीक में कभी भी करा लें, वो उनके ऊपर है। तो इसके लिए हमें विभाग में भी, मुख्यमंत्री जी से भी और लगातार हमें शासन में बात करनी होगी, इसके लिए लगातार कोशिश करनी होगी, क्योंकि अगर हम लोग शिथिल पड़ गए तो उसके बाद फिर कितना समय लगेगा। अगर उनकी इच्छा होगी, उनकी तत्परता होगी तो जल्दी भी कर सकते हैं, लेकिन हम लोग कोशिश करेंगे। तो दिसंबर में आप सबकी ज्वाइनिंग होने की पूरी उम्मीद है। प्रोविजनल के जितने भी बहनें हैं, कल डिप्टी सीएम सर ने क्या कहा उससे आप लोग मत परेशान होइए। उन्होंने कम से कम बता तो दिया साफ साफ कि हम उसमें कुछ नहीं कर पा रहे, तो कम से कम उन्होंने एक रास्ता दिखा दिया कि आगे आप जाकर के मुख्यमंत्री जी से मिलिए। और अगर हम लोग आगे डिप्टी सीएम सर से मिलते हैं तो उनसे हम लोग ये बोलेंगे कि सर हमारी बात मुख्यमंत्री जी तक पहुंचा दीजिए, हम इसलिए आपके पास आए हैं। कम से कम हमें आपको पता तो चल गया ना कि हमें प्रोविजनल में कोशिश किस प्रकार से करनी है। तो कभी भी आप लोग निराश मत हुआ करिए और अफवाहों पर तो बिल्कुल ध्यान मत दिया करिए। जो कुछ भी अफवाहें उड़ रही हैं उनको उड़ाने दीजिए। कोई समय सीमा नहीं होती है प्रोविजनल में, जब चाहे तब उसको विभाग आयोग क्लियर करा के सबकी ज्वाइनिंग साथ में करा सकते हैं। कई भर्तियों में बहुत बार प्रोविजनल लगता आया है और प्रोविजनल की भी ज्वाइनिंग होती है। उनमें जो कुछ भी छोटी मोटी कोई प्रॉब्लम होती है डॉक्यूमेंट संबंधी, उनको क्लियर करते हुए उनकी भी प्रोसेस की जाती है। तो बिल्कुल भी अफवाहों पर आप लोग ध्यान मत दीजिए। इसके बाद देखिए, जिला अलॉटमेंट मेरिट पर ही होना है। सबसे पहले मेरिट, कहीं पर भी जिला अलॉटमेंट होता है या फिर कहीं ट्रांसफ़र वगैरह कुछ भी होता है, उसमें सबसे पहले वरिष्ठता सूची मेरिट को दी जाती है। जैसे विभाग में कार्यरत कर्मचारी है तो उन्होंने एग्जाम तो दिया नहीं है, लेकिन वहाँ पर उनकी परफॉर्मेंस देखी जाती है, उसी को मेरिट मान लीजिए। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपका एग्जाम हुआ है, अभी आप रिक्रूट होने जा रहे हैं, भर्ती आप होने जा रहे हैं, तो यहाँ पर आपके परीक्षा के नंबर देखे जाएंगे। सब जोड़ करके, संविदा कर्मी तो जोड़ करके, फ्रेश है तो उनको तो संविदा का कोई मतलब नहीं है, तो आपकी मेरिट देखी जाएगी। उसके बाद फिर देखा जाता है आपके अनुभव या एज, ये सारी क्राइटेरिया बाद में चेक की जाती हैं।
और जिला अलाटमेंट में लगभग जो है नब्बे प्रतिशत लोगों को अपना जिला मिलने की उम्मीद है। हर ज़िले में पर्याप्त सीटें हैं, संविदा कर्मी जो कार्यरत हैं वे भी तो खाली होंगे, वहाँ से आप इस भर्ती में समायोजित होंगे। पदों की संख्या कमी नहीं है। अभी आप देखेंगे क्या कहा आपने उप मुख्यमंत्री जी ने कि दस हज़ार पदों में हम एएनएम भर्ती करेंगे। पद बहुत है ज़िले में। इस भर्ती के लिए जो निर्धारित पद है ये डाटा विभाग को करना चाहिए था सार्वजनिक, लेकिन उन्होंने नहीं किया। खैर कोई बात नहीं, कुछ जिलों के अनुमानित डाटा हमने आप सभी को बताए थे, लगभग पचहत्तर जिलों का तो नहीं हम बता पाएंगे आप सभी को, लेकिन हर जिले में पर्याप्त सीटें हैं। बुंदेलखंड महत्वाकांक्षी में सौ में एक दो लोगों को ही भेजने की उम्मीद है, बाकी सबको या तो अपना गृह जनपद या फिर नज़दीक का जिला मिल जाना है। इसलिए आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइए, किसी का भी जिला अलाटमेंट गड़बड़ नहीं होने वाला है। कुछ तो अफवाहें फैल जाती है, आप लोग परेशान होने लगते हैं। ऐसे ही पहले भी हुआ था डीबी के समय, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था उस समय, लेकिन उसकी वजह से भर्ती में एक तरह से बदनामी हो जाती है ना कि भर्ती में पैसा चला है क्या, बहुत तरह की चीज़ें होती हैं। तो इसी तरह से ये इस समय भी है। बाकी विभाग हो, चाहे आयोग हो, चाहे सरकार हो, सबकी अपनी कोशिश है कि पूरी पारदर्शिता के साथ भर्ती होनी चाहिए। एसटीएफ लेखपाल वाली भर्ती में देख लीजिए आप हालत, तो कोई भी भर्ती हो, कोई भी गलत होगा तो वहाँ पर कहीं ना कहीं उस चीज़ में गलत ही होता है, आगे भी उन अभ्यर्थियों का सिलेक्शन नहीं होगा। तो इन सब चीज़ों के चक्कर में कभी नहीं पड़ना चाहिए। जिला अलाटमेंट आप सभी का सही तरीके से ही होना है। बस ये था कि सभी आठ हज़ार आठ सौ इकतीस सिलेक्टेड ए एन एम बहनें थी, प्रोविजनल की भी है, विदहेल्ड की भी है, फ्रेश की भी है, सबका हो जाता तो ठीक था। ऐसा ना हो कि प्रोविजनल के मामले लटक जाए बाद में हो तो फिर वो बहनें परेशान होती रहेंगी। बस ये कोशिश है कि सबका हो जाए और यहाँ पर किसी की भी भर्ती प्रक्रिया में देरी ना हो। जिनका जिला प्रेफरेंस यहाँ पे हो जा रहा है फ्रेश का, तो आप लोगों की जिला प्रेफरेंस होने के बाद जिला अलाटमेंट हो। ऑनलाइन प्रोसेस है तो जिला अलाटमेंट में कितना समय लगना है, सप्ताह भर दस दिन का समय बहुत है। विभाग करना चाहेंगे तो और भी जल्दी कर लेंगे, तो ज़्यादा समय नहीं लगना है। दिसंबर में ही ज्वाइनिंग प्रोसेस हो जाए तो अच्छा है, ताकि नए साल में फिर आप लोग अपनी ड्यूटी करें। और जिन भी बहनों का आज जिला प्रेफरेंस भरवाया जा रहा है, आप सभी अच्छे से जिला प्रेफरेंस भर के आएँ और बिल्कुल भी आप लोग घबराएं नहीं। जिसका अगर किसी का लेट भी हुआ, देरी भी हुआ या रोल नंबर आपका छूट गया तो भी आपका शाम तक आप जिला प्रेफरेंस करवा करके ही आएँ। और किसी कारणवश, क्योंकि आज देखिए लास्ट दिन है, किसी कारणवश सोलह से लेकर के तेईस तक जिनका किसी कारणवश किनका अगर छूट गया होगा जिला प्रेफरेंस भरना, तो चौबीस तारीख को यानी कल की डेट में आप जाकर के अपना जिला प्रेफरेंस ज़रूर भरवा लें। और मान लीजिए हम कल भी नहीं जा पाए तो, क्योंकि कुछ दो चार शिकायतें इस प्रकार की हैं, किसी के साथ कोई दिक्कत होगी ज़्यादा, तो किसी को भी किसी का सिलेक्शन नहीं रुकेगा यहाँ पर। लेकिन ये है कि फिर आपको कोई भी जिला दे देंगे वहाँ पर, ये होगा बस, अगर आप जिला प्रेफरेंस नहीं भरते हैं तो, क्योंकि यहाँ पर आप फाइनली सेलेक्टेड हैं। केवल जिला प्रेफरेंस न भरने की वजह से किसी का सिलेक्शन थोड़ी निरस्त होता है। सिलेक्शन उनका भी होगा, उनको भी जिला मिलेगा, उनको उनको भी ज्वाइनिंग मिलेगी, लेकिन उनको फिर कोई भी जिला दे देंगे जहाँ पर सीटें खाली रहेंगी, बस इतना होगा।
तो जिनका छूट गया है सभी लोग कोशिश करिए, अगर संभव हो तो आप कल जा कर के अपना जिला प्रेफरेंस जरूर भर लें। और जो मैंने पूछ रही थी कि क्या हम 24 तारीख को जाकर के जिला अलॉटमेंट देख सकते हैं, तो ये तो बहुत मुश्किल है बता पाना कि वो लोग दिखाएंगे बताएंगे कि नहीं बताएंगे। बाकी आपकी अपनी इच्छा है, अगर आप नज़दीक हो, लखनऊ के आसपास के हो, तो आप जाकर के प्रयास कर सकते हैं। प्रयास करने से कभी पीछे नहीं रहना चाहिए, ठीक है। तो ये कुल मिलाकर के अपडेट थी। बाकी आगे की जो भी ऑथेंटिक सही जानकारी होगी आप सभी को समय समय पर जानकारी देते रहेंगे। वीडियो को आप लोग प्लीज़ लाइक करके शेयर आप सभी जरूर कर दिया करें। धन्यवाद।